छात्रों को लैपटॉप और smartphone वितरण योजना के अंतर्गत सभी टॉपर स्टूडेंट को लैपटॉप, वहीं मेधावी छात्रों को smartphone मिलने वाले हैं। तो किस तरीके से smartphone और लैपटॉप वितरण किए जाएंगे, उनकी लिस्ट कहां पर मिलेगी, सारी जानकारी आपको इसी वीडियो में मिल जाएगी। किस तरीके से आपको आवेदन करना है और लिस्ट में अपना नाम कैसे देखें, सारी जानकारी आपको इसी वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो में हमारे साथ बने रहें। सबसे पहले यहाँ पर देख लीजिए, इसमें आपको अपना आवेदन करना होगा। जानिए कैसे करना है आपको अपना आवेदन। यूपी बोर्ड लैपटॉप और smartphone yojna की लिस्ट में अपना नाम कैसे देखें, इसमें आपको इसमें आपको अपना नाम देखने की भी लिस्ट यहाँ पर प्रोवाइड कराई जाएगी इसी website के अंदर। इस website के लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ से जाकर डायरेक्ट आप इस website पर आकर इसे अच्छे से रीड कर सकते हैं। इस योजना का लाभ सभी स्टूडेंट को नहीं मिलेगा, जिसका भी इस लिस्ट में नाम आएगा सिर्फ उसे ही इस योजना का लाभ मिलेगा। तो आप इस बात का अच्छे से ध्यान रखें कि लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से जाकर डायरेक्ट आप इस website पर आकर अपना लिस्ट में नाम चेक कर सकते हैं। योजना के लिए सभी पात्र छात्रों को अपना ऑनलाइन फार्म भी भरना होगा। ऑनलाइन फार्म कैसे भरा जाएगा वो भी आपको इसी website के माध्यम से बता दिया जाएगा। उसकी भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहां से जाकर आप उस website को भी विजिट कर लीजिए। अगर आपने अपने उत्तर प्रदेश से दसवीं और बारहवीं की परीक्षा को पास किया है तो आपको यूपी सरकार की तरफ से फ्री लैपटॉप या smartphone दिया जाएगा। मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री मुफ्त laptop yojna के के तहत यूपी सरकार कक्षा दसवीं और बारहवीं पास करने वाले युवाओं को फ्री लैपटॉप देने जा रही है। इस योजना का लाभ लेने के लिए छात्र को बारहवीं की परीक्षा परीक्षा यूपी से पास करनी होगी और आगे की शिक्षा के लिए यूपी में ही कहीं दाखिला लेना होगा। अगर छात्र राज्य से बाहर जाना चाहता है तो वह Free laptop yojna का पात्र नहीं होगा। इस योजना के तहत दिए जाने वाले लैपटॉप में वन जी बी मुफ्त डाटा भी दिया जाएगा। इस लैपटॉप की कीमत पैंतालीस हज़ार रुपये रखी गई है। फिलहाल इससे ऊपर बढ़ सकती है, कम भी हो सकती है। इस योजना के लिए उम्मीदवारों का चयन एकता के आधार पर किया जाएगा। इस योजना के उद्देश्य ये है कि इन मेधावी बच्चों को डिजिटल माध्यम से जोड़ना है जिनके पास लैपटॉप खरीदने के लिए पर्याप्त राशि नहीं है। उत्तर प्रदेश ने राज्य के बाईस लाख छात्रों को मुफ्त लैपटॉप देने का लक्ष्य रखा है। वहीं सभी छात्र छात्राओं जिन्हें अच्छे नंबर से दसवीं और बारहवीं की परीक्षा पास की है उन्हें सरकार की तरफ से मुफ्त लैपटॉप दिया जाएगा। यूपी सरकार ने इस योजना के लिए अठारह सौ करोड़ रुपए का बजट तय कर लिया है। इस योजना के जरिए मेधावी छात्रों के बीच डिजिटल सुविधाओं का उपयोग को बढ़ावा देन बढ़ावा देना है जिनके पास पर्याप्त साधन नहीं है। टॉपर्स को उत्तर प्रदेश सरकार के लैपटॉप के साथ एक लाख रुपए भी दिए जाएंगे। जो भी टॉपर्स होंगे अपने ज़िले के तो उन्हें एक लाख रुपए एक्स्ट्रा मतलब अमाउंट भी उन्हें दिया जाएगा, उनके डायरेक्ट बैंक अकाउंट में या चेक के माध्यम से उन्हें दे दिया जाएगा। सरकार यूपी बोर्ड के साथ साथ बोर्ड के सभी टॉपर्स के घर तक सड़क भी बनवाएगी, यानी पक्की सड़क भी, जिनसे कोई टॉपर्स है वहाँ पर अगर कोई कच्ची रास्ता है स्कूल तक जाने में उसे कोई परेशानी होती है तो वहाँ पर उसे पक्की सड़क उसके घर से लेकर कॉलेज तक यानी किसी शहर सिटी तक यहाँ पर पक्की सड़क करवा दी जाएगी। साथ में साथ में साथ में योजना के तहत लाभ प्राप्त करने वाले इच्छुक आवेदन, आवेदक योजना के लिए निर्धारित पात्र, पात्रता मानदंडों को पूरा करना होगा। वो मानदंड क्या है, यहाँ पर कौन सी ऐसी पात्रता होनी चाहिए, किस तरह की पात्रता को पूरा करना होगा, यहाँ पर साफ-साफ लिखा गया है कि आवासीय पात्रता योजना के लिए आवेदन करने वाले छात्र उत्तर प्रदेश के राज्य के स्थायी निवासी होना चाहिए और शैक्षिक योग्यता आवेदन करने वाले छात्र को 10वीं और बारहवीं के कक्षा में टॉप नंबर होना चाहिए। योग्यता योजना के लिए आवेदन करने वाले छात्र उत्तर प्रदेश यूपी बोर्ड के से पास होना चाहिए। अन्य शैक्षिक अवस्थाओं प्री मैट्रिक और पोस्ट मैट्रिक छात्रों के अलावा सरकार योजना के लिए आवेदन करने के लिए आईटीआई या पॉलिटेक्निक कोर्स का प्रो, कोर्स के प्रोग्राम के तहत पढ़ने वाले छात्रों को भी शामिल कर रही है। लैपटॉप प्राप्त करने वाले छात्रों का चयन प्रक्रिया पूरी तरह योग्यता पर आधारित है। इस सप्ताह में वे सभी छात्र शामिल होंगे जो योजना के लिए आवेदन करेंगे। इस उसके आधार पर हाई रैंकिंग वाले छात्रों को लैपटॉप दिए जाएंगे, वहीं पर जो लो रैंकिंग वाले छात्र हैं उन्हें smartphone मोबाइल जो है वो दिए जाएंगे। Free laptop yojna के लिए आवश्यक दस्तावेज आपको क्या जरूरी है? आधार कार्ड, 10वीं या 12वीं कक्षा की मार्कशीट, ओरिजिनल सर्टिफिकेट, निवास प्रमाण और पासपोर्ट साइज एक फ़ोटो होगा। तो उसके बाद में नीचे यहाँ पर इम्पोर्टेंट नोट दिया हुआ है कि जैसे ही लिस्ट जारी होगी आपको इसी आर्टिकल पर अपडेट कर दी जाएगी। इस आर्टिकल की लिंक आपको कॉपी करके रख लेना है और चेक करते रहना है। तो आप लोगों को इस आर्टिकल की लिंक को जो है वो इस तरीके से कॉपी करना है कि ऊपर यहाँ पर आपको थ्री डॉट मिलेंगे, सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको शेयर का बटन मिलेगा, सिंपली आप इस पर क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको एक कॉपी का बटन मिलेगा, इस पर आप क्लिक कर लेना है या आप अपने व्हाट्सअप या मेल के थ्रू सेंड कर देना है। फिलहाल यहाँ पर आप कॉपी कर सकते हैं और व्हाट्सअप व्हाट्सअप पर किसी अपने दोस्त के साथ सेंड कर देना है। अब यहाँ पर हफ्ते में एक या दो बार आकर बार बार इस पर चेक करते रहना, क्योंकि जो भी लिस्ट या जारी होगी यूपी सरकार की तरफ से वो लिस्ट आपको इसी आर्टिकल के अंदर मिल जाएगी और किस तरीके से आपको आवेदन करना है वो भी इसी आर्टिकल के अंदर अच्छे से बता दिया जाएगा, ताकि आपको किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम ना हो और अच्छे से आप smartphone और लैपटॉप के पात्र होकर आप अच्छे से आप और smartphone ले सकें। तो वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और अगर किसी तरह की और कोई भी जानकारी चाहिए है तो नीचे हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं।